Hello friends, A1 Tutorials में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आईएएस जो 2020-21 है प्रीलिम्स, हम लोग का 10 अक्टूबर को आने वाले 10 अक्टूबर को होने वाला है। अगर हम देखें तो हमारे पास दोस्तों टाइम बचता है जो लगभग तीन महीने के आसपास हम लोग पास जुलाई मान लो ये है और अगस्त सितंबर, तो हम लोग तीन महीने मान के चलते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हम लोग प्रीलिम्स के लिए क्या स्ट्रेटजी है, क्या जैसे कुछ हमारे एस्पिरेंट्स हैं जिन्हों जिन्हें जिन्होंने अभी तक कुछ भी तैयारी नहीं कर पाई है, तो क्या कहते हैं मतलब तीन महीने में वो सारे कवर करना चाहते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आप लोगों के लिए बस जो भी लेके आया हूँ, मैं आप लोगों के लिए करंट अफेयर्स लेके आया हूँ, जिससे मैं करंट अफेयर्स से रिलेटेड बात करूँगा कि कितने ईयर के करंट अफेयर्स तैयार किए जाएं, जिसमें मैं आपको स्ट्रेटजी बताऊंगा और स्ट्रेटजी के साथ साथ मैं आपको डेली आपके लिए एक वीडियो अपलोड करूंगा जो कि एक से लेके पाँच, जिसमें पाँच दिन का पूरा current affair A to Z cover होगा और उससे रिलेटेड वीकली मैं आप लोगों का, जैसे दोस्तों अगर हम क्या करें, अगर मान लीजिए कि मैं हफ्ते भर में एक दिन में हम लोग पाँच तारीख तक, जैसे सपोज दैट एक मंथ में वन टू फाइव ऐसे करके अगर हम सीखते हैं एक दिन में पाँच दिन का सिर्फ हम करंट अफेयर और उससे रिलेटेड जितने भी टाइप्स के क्वेश्चन बन सकते हैं उसको हम लोग कर लेते हैं, तो हमारा पाँच दिन का करंट अफेयर क्लियर हो जाएगा दोस्तों। तो इसी तरीके से हमारे पास लगभग एक हफ्ते में हम फाइव सिक्स या थर्टी चाहें तो एक महीने हफ्ते में हम सिक्स डेज में हम लोग पूरा एक महीने का करंट अफेयर क्लियर कर सकते हैं। तो दोस्तों संडे को मैं आप लोगों के लिए उसी से क्विज तैयार करूंगा जो आपको पीडीएफ के माध्यम से प्रोवाइड करूंगा और आप लोग उस क्विज को करना होगा। तो बात कर लेते हैं हम यहाँ पर थोड़ा सा पहले प्रीलिम्स का हम लोग syllabus देख लेते हैं दोस्तों। तो syllabus आप देख ही ले रहे हैं, जी, देख रहे हैं जो कि 200 नंबर का होता है, 200 नंबर का होता है और दोस्तों 200 नंबर का होता है और 200 नंबर का कितने आवर्स टाइम होते हैं दोस्तों, हमारे टाइम होते हैं टू आवर्स। क्या होते हैं दोस्तों, टू आवर्स होते हैं। हमारा कितना होता है, दो आवर्स का टाइम होता है। ये मेरा दो आवर्स का टाइम हो गया दोस्तों। ये टोटल 200 नंबर के क्वेश्चंस, 200 मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं और टाइम्स हमारा होता है दो सौ, सॉरी दो घंटे का, जिसमें हमें टोटल एक क्वेश्चन के लिए हम देखें तो लगभग एक सौ बीस मिनट में हम लोगों को 100 क्वेश्चन हमारे पास होते हैं, जो कि कह सकते हैं कि एक घंटे आ, कुछ सेकंड हमें हम लोग को मिलते हैं, तो फिलहाल उससे कुछ नहीं, वो तो आपका जीएस रहता है तो आपका कवर हो सकता है। बस दोस्तों सबसे पहले हम syllabus की देख लेते हैं थोड़ा सा। तो syllabus में सबसे पहले कर, आता है मेरा करंट अफेयर। तो करंट अफेयर दोस्तों क्या आता है, करंट अफेयर करंट इवेंट्स, जो हमारे करंट इवेंट्स चल रहे हैं, ओके दोस्तों। और इसके बाद नेशनल इम्पोर्टेंस, नेशनल इम्पोर्टेंस आपके हैं, तो करंट इवेंट्स और नेशनल इम्पोर्टेंस। तो दोस्तों इसमें अगर नेशनल इम्पोर्टेंस की हम बात करते हैं तो नेशनल इम्पोर्टेंस और करंट अफेयर हमारे लगभग जितने भी लोग का कहना है, कुछ लोग कहते हैं डेढ़ साल का, कुछ लोग कहते हैं एक साल का, लेकिन मैंने जो सेल्फ इवेलुएट किया पिछले साल के पेपर्स को, तो दोस्तों लगभग हमारे ख्याल से एक साल का सफिशिएंट है दोस्तों, क्योंकि हम अगर उस पर ज़्यादा फोकस करते हैं तो, और ज़्यादातर दोस्तों देखते हैं सात या आठ महीने तक जो हमारा रहता है वो ज़्यादातर पूछा जाता है दोस्तों। तो हम फिलहाल आप लोगों को जो कवर कराएंगे आने वाले अभी वीडियो में, तो क्या करेंगे उसमें हम आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ जन पहले मैं आपको जनवरी से लेके इधर अक्टूबर तक, जो भी अक्टूबर या सितंबर तक मैं आपका पहले वो क्लियर कराऊंगा। उसके बाद फिर जब सितंबर में मतलब मैं इधर पूरा जो करंट हमारे ज़्यादा आने वाले हैं पहले मैं उसको कवर करूंगा। उसके बाद अगर नीड पड़ती है तो उधर दिसंबर सितंबर या अक्टूबर नवंबर दिसंबर तीन महीने दो टू थाउजेंड ट्वेंटी के मैं आपको करंट अफेयर रेडी करूंगा। तो दोस्तों पहले syllabus देख रहे हैं तो हिस्ट्री ऑफ इंडिया, तो क्या हो रहा है दोस्तों, history of India and Indian national movement कह रहा है, history of India and Indian national movement. तो हिस्ट्री ऑफ इंडिया जो कि हमें इंटरनेशनल नहीं कह रहा है, सिर्फ कह रहा है history of India and Indian national movements जितने हुए उसको देखना है। फिर दोस्तों बात होती है ज्योग्राफी में, तो ज्योग्राफी में Indian and world geography and physical social economic geography India of the world. तो ये बात समझ में आई दोस्तों, क्या कह रहा है। सबसे पहले world geography, Indian physical social और इकोनॉमिक्स, इतने सारी चीज़ें जो थोड़ा आ रहा है। फिर दोस्तों बात करते हैं हम दोस्तों अब पॉलिटी की बात करें तो मेरी पॉलिटी कितनी है। पॉलिटी में दोस्तों मेरा आ रहा है governance, constitution, politics, system, Panchayati Raj and public policies issue. तो हमने पढ़ा करंट, हमने पढ़ लिया और नेशनल मूवमेंट्स पढ़ लिया और उसके बाद ज्योग्राफी, फिर इंडियन पॉलिटी, गवर्नेंस और politics and system, Panchayati Raj, ये सारे हमारे हिस्ट्री हो गई, ज्योग्राफी हो गई और पॉलिटी हो गई। अब हम बात करते हैं इकोनॉमिक्स की।
दोस्तों अगर इकोनॉमिक्स की हम बात करें तो इकोनॉमिक्स की हम बात करें तो दोस्तों मेरा इकोनॉमिक्स जो syllabus है, इकोनॉमिक्स में development, sustainable development, poverty, demographics, social sector initiative. दोस्तों फिलहाल हम नहीं कह सकते यूपीएससी का लगभग इतना syllabus सफिशिएंट है, क्योंकि इसको तो जीएस जो होता है उसको मैं मतलब कहीं से भी कभी भी पूछा जा सकता है, लेकिन हम लोग ज़्यादातर जो क्वेश्चंस आए हैं बाय the way उससे हम गेस कर सकते हैं, तो उस, उसी चीज़ से गेस करके हम देखते हैं कि किस पोर्शन से हमारा ज़्यादा आया है। फिर उसके बाद देखते हैं चौथी पॉइंट जो होती है जनरल इश्यूज़। क्या होता है दोस्तों? जनरल इश्यूज़। जनरल इश्यूज़ में हमारा इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी आपको पढ़ना होगा, biodiversity and climate change and do not require subject specialise general of science. मतलब कोई स्पेशलिस्ट नहीं है कि the do not require subject specialisation general science, मतलब आप किसी में इतना भी निपुण न रहिए, आपको हर न्यूज़ आपको जनरली आपको आना चाहिए दोस्तों। तो जनरली आना चाहिए तो जनरली आएगी भी। तो, तो दोस्तों अगर हम जो हम लोग का पिछले साल का अगर हम देखते हैं, पिछले साल का जो हमारा जैसे कि पिछले साल हम लोगों ने पेपर देखा और एवेलुएट किया, तो हम लोगों ने क्या देखा कि हमने देखा दोस्तों कि पिछले 2011 में, 2011 में हमारे करंट के 13 क्वेश्चन थे, 12 में 1, फिर 13 में 0। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि जैसे जैसे होता है हम लोग के 20, 18 ऐसे हम लोग के क्वेश्चन लगभग current affairs से दोस्तों आते हैं। तो हम मानते हैं कि अगर हम एन सी ई आर टी मान लीजिए प्रेफर कर लेते हैं प्री के लिए, जैसे मान लिया मैंने क्या किया दोस्तों, अगर जो स्टूडेंट्स जो एस्पिरेंट्स हैं अगर वो I hope कि जो तैयारी करना मतलब 3 महीने उनके पास बचे, उनकी कोई भी तैयारी नहीं हुई है, तो I hope कि उन लोगों को सबसे पहले अगर वो स्टैंडर्ड पढ़ते हैं तो भी उनको समझ में नहीं आया होगा। तो I hope मैं सोच कह रहा हूँ कि उनको एन सी ई आर टी का कहीं से भी या कोई ऐप से या किसी भी उससे पीडीएफ जो मिल रहा है, क्योंकि अब बुक पढ़ने का भी टाइम नहीं है दोस्तों, क्योंकि बुक पढ़ के नोट्स बनाने में आपको काफ़ी लेट हो जाएगा, जिसमें आपको रिवीजन करना है। तो आपको लिए सबसे सेटिस्फाइड होगा दोस्तों कि आप अपना करंट पोर्शन मजबूत कर लीजिए और दोस्तों एन सी ई आर टी पढ़ लीजिए। I hope कि अगर एन सी ई आर टी आप नोट्स लगभग ये 3 महीनों में अच्छे से आप कवर कर लेते हैं क्लास सिक्स टू ट्वेल्व, तो I hope कि आप फोर्टी से फोर्टी परसेंट क्वेश्चन कवर कर पाएंगे, लगभग 40 से 50% क्वेश्चन कवर कर पाएंगे, और करंट से आप 20% क्वेश्चन, तो I hope कि 60 से 70% आप क्वेश्चन इसमें कवर कर सकते हैं। तो ये सबसे अच्छी strategy आपके लिए होगी, क्योंकि आपके पास जब टाइम नहीं है तो आप एन सी ई आर टी पूरा अपना फोकस कर लीजिए। बाय the way अगर नेक्स्ट चांस आपको मिलता है तो आपकी एन सी ई आर टी पूरी कंप्लीट रहेगी, आप स्टैंडर्ड और करंट लेकर चल सकते हैं और आपका प्री क्लियर हो सकता है। तो दोस्तों इसमें अगर हम एनालिसिस करते हैं तो क्या मिलता है हमें दोस्तों कि ये हमने देखा कि जो करंट अफेयर था धीरे धीरे घट बढ़ रहा है, मतलब जो एवरेज हमारा कभी 18, कभी 20, कभी 22, ऐसे हम लोग दोस्तों देख रहे हैं। तो हम लोग देखते हैं यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे जैसे 2009 में क्वेश्चन, 2023 में क्वेश्चंस, ऐसे ही जो current number of current affairs questions हैं दोस्तों, जो कि जब समय करंट अफेयर जैसे मान लो मेरा सर मान लो थर्टी टू जिस समय करंट अफेयर है उस समय मेरा जो कट ऑफ गया 105 गया, 29 में 116 कट ऑफ गया था, मतलब कितना क्वेश्चन दोस्तों मान के चलते हैं कि हमारे 50 से 60 क्वेश्चन सही होने चाहिए दोस्तों। अब हम लोग का जो सोर्स है क्या हम अपनाएँ सोर्स, हम लोग बात करते हैं यहाँ पर सोर्स की, क्या हमारे सोर्सेज हैं इसके। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ है हम कह सकते हैं, जैसे हम कहते हैं कि दोस्तों इंडियन ईयर बुक या कुछ न्यूज़पेपर, द हिंदू, ये सारी चीज़ें पढ़ लो दोस्तों। लेकिन हम देख देखते हैं कि मान लीजिए अगर हिंदू, तो आप लोग हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस से भी सारे कवर नहीं हो पाते हैं, जिसमें आपके सोर्सेज इतना हो सकते हैं कि मैक्सिमम आप हो सके तो इसको पढ़िए और कवर कीजिए। जैसे हमारा इसमें से मिल हो गया Indian year book, newspaper the Hindu and Indian Express जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, मनोरमा, क्योंकि अब द हिंदू के नोट्स आपको लाइन बाय लाइन तो आप एक साल से तैयारी कर रहे हैं, तो अगर आप प्रॉपर अपना न्यूज़पेपर पढ़ के आप अपना नोट्स क्रिएट रहे हैं तो वो आपके लिए सबसे बेटर है। अब उसके बाद फिर है मनोरमा ईयर बुक एक आती है दोस्तों, इकोनॉमिक सर्वे आपका आता है, मधुबनी ईयर बुक आती है, करंट अफेयर्स अरिहंत का आता है, योजना मैगजीन भी आपके लिए सफिशिएंट हो सकती है, कुरुक्षेत्र मैगजीन और प्रतियोगिता दर्पण मैगजीन। तो दोस्तों इसमें अगर आप ये पूरा पढ़ते हैं तो आपको बहुत टाइम इसमें आपको जो अच्छा लगे, जिस पे आपका कॉन्फिडेंस हो, मतलब सब लिखा तो सब में अच्छा है, बट ये तो मान लो मस्ट है the Hindu and Indian Indian Express, और बाकी तो उसके साथ आपको एक कोई ना कोई मैगजीन आपको लेनी पड़ सकती है, जिससे आपको क्या होगा पूरी स्टोरी पता हो जाएगी दोस्तों। तो ये रहा आपका करंट अफेयर का पूरा syllabus दोस्तों। तो अब हम बात करते हैं कौन-कौन से टॉपिक्स होते हैं। अब टॉपिक्स में बात करते हैं कौन-कौन से हमारे पास टॉपिक्स होने चाहिए दोस्तों। तो सबसे पहले होता है नेशनल इश्यूज़। दोस्तों नेशनल इश्यूज़ आपके जो नए नए रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उसमें इश्यूज़ वो हमें करना पड़ेगा। इंडियन इकोनॉमी, जैसे आपका बजट सत्र हो गया जो कि फरवरी में निकलता है। इंडियन पॉलिटी दोस्तों, तो इंडियन पॉलिटी भी हम आपकी कवर करेंगे। फिर ज्यूडिशरी, जुडिशरी से रिलेटेड जैसे हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, इन सब चीज़ों से, एनवायरनमेंट दोस्तों, फिर उसके बाद science and technology. Science and technology दोस्तों जो जो हमारे फ्रेंड्स या दोस्त क्या न्यूज़पेपर जैसे कि द हिंदू वगैरह पढ़े होंगे, उसमें जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं उससे रिलेटेड हमारे बन सकते हैं। फिर स्टेट न्यूज़ आ सकती है, सोशल स्कीम्स, स्पोर्ट न्यूज़ में थोड़ा बहुत पूछा जा सकता है, रिपोर्ट्स जो नए नए रिपोर्ट्स हमारे आए हैं सर्वे के, उसके बाद committee, commission, awards and honours, accident and calamities and first in India. ये सारे टॉपिक्स हैं दोस्तों जो हम लोग को कवर करने हैं। तो अब बात करते हैं यहाँ पे फर्स्ट इन द वर्ल्ड भी आ सकता है दोस्तों, इंटरनेशनल लीडर्स आ सकते हैं और ये सारे चीज़ें हैं दोस्तों, और committee, recommendation, geographical around the world. तो दोस्तों ये मुझे ये रहा हम लोग का syllabus. तो syllabus में दोस्तों हम बात करते हैं आने वाले वीडियो की, जिसमें मैं आपको तैयार कराने वाला हूं दोस्तों करंट अफेयर। तो दोस्तों मैं डिस्कस करना चाहूँगा आपके साथ करंट अफेयर की। तो दोस्तों मैं इसमें मैं आपको सोचा हूँ कि हम लोग के पास अगर तीन महीने का टाइम है दोस्तों, because I am also a aspirants, मैं भी एक एस्पिरेंट्स हूँ, तो I hope कि मैं अपनी strategy आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो दोस्तों पहले मेरा नाम आप समझ लीजिए, मेरा नाम है अतीश कुमार पांडे। मेरा नाम अतीश कुमार पांडे। मैं आप लोगों को जो syllabus मैं आपको बता रहा हूँ, जो मेरी strategy, वही मैं आप लोगों से शेयर करने वाला हूँ। तो शेयर करने तो क्या पहले हम करते हैं कि जैसे हमने सोचा दोस्तों कि पहले हम जनवरी से लेके हम लोग अक्टूबर तक बिल्कुल, सॉरी अक्टूबर नहीं सितंबर तक हम लोग बिल्कुल कवर कर लेते हैं पहले। तो दोस्तों अगर हम पर डे पाँच दिन का कवर करवाते हैं दोस्तों, तो हम एक से दो घंटे अगर हम दे देते हैं, मान लीजिए कि करंट पर आप पर डे मान लीजिए मेरी वीडियो मान लीजिए एक से डेढ़ घंटे की होगी या एक घंटे की होगी, तो उसको आप देखने के बाद दोस्तों आपको जो पीडीएफ मैं प्रोवाइड कराऊंगा उसमें आप देख के खुद का नोट्स बना लीजिएगा दोस्तों, और उसके बाद आप उसके रिलेटेड कितने क्वेश्चंस बन सकते हैं ये आप लिख लीजिएगा दोस्तों। और उसका रिजल्ट में क्या आपको मिलेगा, उसका जब आपको संडे को आपका टेस्ट होगा तो आप उसमें कितना प्रोग्रेस कर पाए, आपका करंट कितना रेडी है, ये आपको वहाँ पे पता चलेगा दोस्तों। तो हमारी जो strategy है, आप पर डे आपको शाम तक दोस्तों, जैसे अगर हम लोग कल मान लीजिए पाँच जनवरी से अगर आपकी वीडियो मैं स्टार्ट कर देता हूँ, तो पर डे दोस्तों आपको मिलेगा मेरा वीडियो जो होगा शाम को आपको छः से आठ के बीच में मिल जाएगा दोस्तों आपको मेरा वीडियो। आप उसको यूट्यूब पे देखेंगे और देखने के बाद दोस्तों आपका काम होगा, आप ए फोर शीट पर या कहीं भी आप उसको अपना नोट्स क्रिएट कीजिएगा। नोट्स क्रिएट करने के बाद दोस्तों फिर अपना से खुद एवुलेट कीजिएगा कि किस टाइप्स के क्वेश्चन कितने टाइप्स के बन सकते हैं। अगर नहीं एवुलेट कर पाते हैं कोई बात नहीं, संडे को मैं आपका टेस्ट होगा तो आपको पता ही चल जाएगा कि कितने टाइप्स के किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो दोस्तों ये रही हमारे करंट अफेयर की स्ट्रेटजी। तो ये आपको वीडियो मिल जाएगी A one tutorials by Pandey sir ji के चैनल पर आपको मिल सकती है। तो धन्यवाद दोस्तों, और I hope कि आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाए।